हाय गाइज, आपको हमारे चैनल NEXT India पर पुनः स्वागत है। आशा करता हूं आप सब कुशल मंगल होंगे। आज हम बीस बहुत ही महत्वपूर्ण डिजीज से रिलेटेड बनने वाले क्वेश्चन के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो आप वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, comment तथा शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा उसके बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि हमारे तरफ से आने वाले हर दिन का सुबह और शाम का अपडेट्स आपको जल्दी प्राप्त हो जाए। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का पहला क्वेश्चन। आपके लिए पहला प्रश्न है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाले रोगों को क्या कहा जाता है? तो आपके लिए ऑप्शन है संचारी रोग, अपकर्षक बीमारी, गैर संचारी रोग या इनमें से कोई नहीं। आपके लिए पांच सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आपको सही उत्तर बता दिया जाएगा। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि संचारी रोग, या इंग्लिश में इसे बोला जाता है कम्युनिकेबल डिजीज। आपके लिए अगला प्रश्न है, रतौंधी किसके कमी के कारण होती है? आपके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन सी तथा ऑप्शन डी है विटामिन ई। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि विटामिन ए। विटामिन ए के कारण रतौं रतौंधी होती है। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग असंक्रामक रोगों का उदाहरण है? तो आपके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है कैंसर, ऑप्शन बी है मधुमेह यानी कि डायबिटीज, ऑप्शन सी है हाई ब्लड प्रेशर यानी उच्च रक्तचाप तथा ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि इनमें से सभी। आपके लिए अगला प्रश्न है, अल्जाइमर और ऑस्टियोपोरोसिस किसके उदाहरण है? ऑप्शन ए है संचारी रोग, ऑप्शन बी है अपक्षयी रोग, ऑप्शन सी है गैर संचारी रोग तथा ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं।
तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि अपक्षयी रोग। आपके लिए अगला प्रश्न है, सिस्टिक फाइब्रोसिस और हीमोफीलिया किसके उदाहरण है? आपके लिए ऑप्शन है वंशानुगत रोग यानी हेरिडिटरी डिजीज, अपक्षयी रोग, कमी रोग यानी कि डिफिशियंसी डिजीज, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि वंशानुगत रोग। आपके लिए अगला प्रश्न है, घेंघा और बढ़े हुए थायराइड ग्रंथि का निदान मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस खनिज की कमी वाले रोगियों में किया जाता है? आपके लिए ऑप्शन है फास्फोरस की कमी के कारण, लोहा की कमी के, कैल्शियम की कमी के कारण या फिर आयोडीन की कमी के कारण। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि आयोडीन। आपके लिए अगला प्रश्न है, चोट के दौरान अत्यधिक रक्तस्राव किसके कमी के कारण होता है? ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन के तथा ऑप्शन डी है विटामिन ई। तो आप सभी का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि विटामिन के। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विभिन्न रोग रोगजनक सूक्ष्म जीवों के कारण होता है, यानी माइक्रोबैक्टीरियम के कारण कौन सा रोग होता है? आपके लिए ऑप्शन है संचारी रोग, संक्रामक रोग, गैर संचारी रोग या फिर वंशानुगत रोग। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि संक्रामक रोग। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटीन के कमी से होता है? तो आपके लिए ऑप्शन है एनीमिया, क्वाशियोरकोर, हाइपोथायराइडिज्म या फिर इनमें से सभी। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि क्वाशियोरकोर, जो कि प्रोटीन के कमी से होने वाला रोग है। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन एस्कॉर्बिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है? तो आपके लिए ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन ई।
तो आप सभी का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि विटामिन सी। आपके लिए अगला प्रश्न है, कमी रोगों यानी डिफिशियंसी डिजीज को कैसे मतलब किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो आपके लिए सटीक ऑप्शन है लंबे समय तक खाना पकाने से, केवल सब्जियां खाना खाने से, या केवल फल खाने से, या फिर अच्छे पोषण मूल्य के साथ भोजन करना करने से। तो आपका सिंपल सा जवाब है ऑप्शन डी यानी कि अच्छे पोषण मूल्य के साथ भोजन करने से आपके डिफिशियंसी डिजीज को रोका जा सकता है। आपके लिए अगला प्रश्न है, एड्स, सामान्य सर्दी, डेंगू बुखार और इन्फ्लुएंजा किसके उदाहरण है? आपके लिए ऑप्शन है कमी रोग यानी डिफिशियंसी डिजीज, शारीरिक रोग, संक्रामक रोग यानी इन्फेक्टियस डिजीज, या फिर गैर संक्रामक रोग यानी कि नॉन इन्फेक्टियस डिजीज। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि इन्फेक्टियस डिजीज। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त के थक्का जमने में मदद करता है? तो आपके लिए ऑप्शन है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन डी, ऑप्शन सी है विटामिन सी तथा ऑप्शन डी है विटामिन के। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि विटामिन के। विटामिन के के कारण रक्त को थक्का जमने में मदद मिलती है। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हार्मोन और दृश्य वर्णक दोनों के रूप में कार्य करता है? तो आपके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है थायमीन, ऑप्शन बी है रेटिनॉल, ऑप्शन सी है फॉलिक एसिड तथा ऑप्शन डी है राइबोफ्लेविन। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि रेटिनॉल। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन नियासिन के रूप में, में भी जाना जाता है और पाचन तंत्र के कई कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो आपके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है vitamin B one, option B है vitamin B two, option C है विटामिन बी थ्री तथा ऑप्शन डी है विटामिन बी ट्वेल्व।
तो दोस्तों आप सभी का सटीक जवाब है ऑप्शन सी यानी कि विटामिन बी थ्री। आपके लिए अगला प्रश्न है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो या विटामिन ई के कमी से रोग कौन सा होता है या क्या दिक्कत होती है? तो आपके लिए सही ऑप्शन है नरम हड्डी हो जाना, मांसपेशियों में कमजोरी हो जाना, मसूड़ों में खून बहने लगना तथा तंत्रिका संबंधित विकार उत्पन्न हो जाना। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि मांसपेशियों में कमजोरी हो जाना। आपके लिए अगला प्रश्न है, जेरोप्थाल्मिया किसकी कमी के कारण होती है? तो आपके लिए ऑप्शन है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन ई, विटामिन सी तथा ऑप्शन डी है विटामिन ई। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि विटामिन ए के कारण जेरोप्थाल्मिया रोग होती है। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संक्रामक रोग नहीं है? यानी कि which which of the following not infectious disease. तो आपके लिए ऑप्शन है डेंगू, ऑप्शन बी है स्कर्वी, ऑप्शन सी है टाइफाइड बुखार तथा ऑप्शन डी है काली खांसी। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि स्कर्वी। आपके लिए अगला प्रश्न है, दुनिया भर में बच्चों में अंधेपन का मुख्य कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो कारण कौन सा है, इसके लिए आपके लिए ऑप्शन दिया जाता है। ऑप्शन ए है ग्लूकोमा, ऑप्शन बी है मोतियाबिंद, ऑप्शन सी है प्रोटीन की कमी से, या फिर ऑप्शन डी है विटामिन ए की कमी से। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि विटामिन ए की कमी से। आपके लिए आज का अंतिम प्रश्न है, एमोक्सिसिलिन, डॉक्सीसाइक्लिन, एजिथ्रोमाइसिन और पेनिसिलिन ये सब किसके उदाहरण है? तो आपके लिए ऑप्शन है जीवाणु के उदाहरण है, या फिर रोगजनकों के उदाहरण है, या फिर एंटीबायोटिक्स के उदाहरण है, या फिर एक टीकाकरण का उदाहरण है।
तो आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि ये सब एंटीबायोटिक्स के उदाहरण है। तो यह था आज का हमारा बीस क्वेश्चन जो कि डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चन था। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा उसके बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे तरफ से आने वाले सारे के सारे अपडेट्स आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर सभी जगह फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं तथा वहां पर क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं। पीडीएफ फाइल पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले ताकि पीडीएफ फाइल जो कि सुबह में current affairs डाला जाता है उसका पीडीएफ फाइल वहां पर अवेलेबल रहता है। चलिए तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें ताकि लोग, खास करके महिलाएं, आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।